ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologer k m sinha और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए समझते हैं कल उन्नीस दिसंबर दो हज़ार तेईस कैसा बीतेगा mesh se lekar meen लग्न वाले जातकों के लिए। और सबसे पहले पंचांग की बात करेंगे। कल मंगलवार का दिन रहने वाला है और मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि रहेगी, जो कि दोपहर एक बजकर सात मिनट तक रहेगा। उसके बाद ये अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। चंद्रमा जो रहेंगे पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में बारह बजकर दो मिनट ए एम तक रहेंगे। उसके बाद ये उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में चले जाएंगे। देखिए, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र के स्वामी देवगुरु बृहस्पति और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र के स्वामी शनिदेव बनते हैं। कल का जो सिद्धि योग है वो छह बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा संध्या काल। उसके बाद व्यातिपात योग का निर्माण हो जाएगा। करण जो रहेगा वो वाणिज करण रहेगा एक बजकर सात मिनट तक रात्रि काल या संध्या काल, और उसके बाद विष्टिकरण या भद्रा लग जाएगा। छह बजकर इक्कीस मिनट संध्या काल के बाद चंद्रमा जो कुंभ राशि में गोचर कर रहे थे वो मीन राशि में गोचर करेंगे। तो प्रत्येक लग्न पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, स्टार्ट करते हैं मेष लग्न से। देखिए, कल का दिन आपके प्रत्येक कार्यों में सफलता आपको दिलाने वाला रहेगा। परिवार में वरिष्ठ सदस्यों से लाभ भी आप प्राप्त कर पाइएगा। स्वास्थ्य को लेकर शारीरिक समस्याएं हो सकती है। उधार दिया हुआ धन कल के दिन वापस आपको मिल सकता है। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में अधिकारी वर्गों का सहयोग आपको प्राप्त होगा और जीवन साथी के साथ कहीं बाहर जाना हो सकता है। प्रेम जीवन में उतार चढ़ाव जो है कल के दिन लगा रहेगा। शिक्षा में परिणाम को लेकर थोड़ा आप चिंतित भी हो सकते हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन अठहत्तर प्रतिशत तक अच्छा है। कल का शुभ अंक आठ और शुभ रंग सफेद बन रहा है। उपाय के लिए हनुमान जी की आराधना कीजिए, दिन अच्छा बीतेगा। वृषभ लगन की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन कोई बड़ी समस्या टल सकती है। आपका स्वास्थ्य जो रहेगा वो उत्तम रहने वाला है। आप ऊर्जावान महसूस करेंगे। पारिवारिक माहौल भी सुखद रहने वाला है। साझेदारी में किए गए कार्य व्यवसाय से आपको उत्तम लाभ भी मिलने वाला है। जीवन साथी के सहयोग से उच्च पद की प्राप्ति भी आप कर पाइएगा।
और लव रोमांस जो रहेगा वो अच्छा बीतेगा। आर्थिक रूप से धन लाभ होगा। विद्यार्थी हैं तो ऐसे जातकों को भविष्य को लेकर कुछ चिंता कल के दिन सता सकती है। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन उन्यासी प्रतिशत तक आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक सात और शुभ रंग स्लेटी बन रहा है। उपाय के लिए सुंदरकांड का अगर आप पाठ करते हैं कल के दिन तो आपका दिन अच्छा बीतेगा। मिथुन लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन आप अत्यधिक प्रसन्न रहेंगे। सामाजिक कार्यों में आप अच्छा नाम कमाएंगे। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में उच्च सफलता भी प्राप्त होगी। स्वास्थ्य से संबंधित छोटी मोटी समस्याएं जो है वो लगी रहेंगी और भाई बहनों का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा। पैसों के लेन देन से बचने की आवश्यकता होगी। लव रोमांस जो रहेगा वो सफल रहेगा और शिक्षा के क्षेत्र में नए परिणाम भी आप हासिल कर पाइएगा। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन बयासी प्रतिशत तक अच्छा रहने वाला है। शुभ अंक एक और शुभ रंग केसरिया बन रहा है। उपाय के लिए लक्ष्मी माँ के मंदिर में नारियल आपको चढ़ाना चाहिए। कर्क लगन की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा और कार्य व्यवसाय में कुछ हालांकि चैलेंजेस आ सकते हैं कल के दिन। आर्थिक क्षेत्र में लाभ कमाने में आप सक्षम भी रहेंगे और जीवन साथी का सहयोग भी आपको मिलेगा और पैतृक संपत्ति से लाभ की प्राप्ति भी आपको कल स्पष्ट रूप से दिखेगा। प्रेम जीवन में मधुरता मिलेगी और भाई बहनों का सहयोग भी आपको मिलता रहेगा। स्वास्थ्य पहले की अपेक्षा उत्तम रहने वाला है। शिक्षा के क्षेत्र में जो भी आप प्रयास करेंगे उसमें आप सफल होंगे। कुल मिलाकर कल का दिन अस्सी प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक चार और शुभ रंग नीला बनेगा। उपाय के लिए माथे पर चंदन का अगर आप तिलक लगाते हैं दिन अच्छा बीतने वाला। सिंह लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन आप अत्यधिक आनंदित रहेंगे। परिवार के सदस्यों से वाहन खरीदने की सलाह लेंगे। स्वास्थ्य पहले से उत्तम रहेगा। जीवन साथी के साथ तनावपूर्ण माहौल बना रहेगा। लव रोमांस में एक दूसरे को समझने का प्रयास करेंगे। पैतृक संपत्ति मिलने की संभावना है और उच्च शिक्षा की प्राप्ति के लिए आप विदेश जा सकते हैं। उधार दिया हुआ धन मिलने की संभावना है। कुल मिलाकर कल का दिन अठहत्तर प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक नौ और शुभ रंग पीला बन रहा है। उपाय के लिए माता दुर्गा को लाल गुड़हल का पुष्प अगर आप अर्पित करते हैं तो दिन आपका अच्छा बीतेगा। कन्या लग्न की बात करते हैं।
देखिए, कल का दिन आपके लिए नई ऊर्जा लेकर आने वाला है और कार्य व्यवसाय में कहा जाए तो सहकर्मियों का सहयोग भी आपको मिलेगा। भाई बहनों से आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। स्वास्थ्य को लेकर आप को थोड़ा कल के दिन सतर्क रहना चाहिए। नया वाहन खरीदने का योग बन सकता है और प्रेम जीवन में रिश्ते जो रहेंगे वो मधुर होंगे। अत्यधिक परिश्रम के बाद शिक्षा में सफलता मिलेगी। इक्यासी प्रतिशत तक का दिन कल के लिए आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक पाँच और शुभ रंग गुलाबी बन रहा है। उपाय के लिए विष्णु जी के मंदिर में चने का दाल और गुड़ चढ़ाइए, दिन अच्छा बीतेगा। तुला लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन आपको मिश्रित परिणाम देने वाला रहेगा। परिवार के सदस्यों की जरूरत का विशेष रूप से ध्यान आप कल रख पाइएगा। कार्य व्यवसाय में किए गए प्रयास भी आप सफल रहेंगे और खर्च पर नियंत्रण रखने की हालांकि कल आपको ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी। आर्थिक रूप से अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो कल चिंतित रहना पड़ेगा। भाई बहनों का भरपूर सहयोग मिलेगा। स्वास्थ्य को लेकर सचेत रहने की आवश्यकता है। लव रोमांस में किसी बात को लेकर तनाव उत्पन्न हो सकता है और रचनात्मक कार्यों में आगे बढ़ने का प्रयास भी आप करेंगे। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन पचहत्तर प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। शुभ अंक तीन और शुभ रंग भूरा बन रहा है। उपाय के लिए गौ माता को चारा खिलाए और उनकी सेवा करें तो दिन आपके लिए अच्छा बीतने वाला है। अब हम अगले लग्न की बात करेंगे। वृश्चिक लग्न वाले जातकों के लिए कल का दिन कैसा बीतेगा। देखिए, कल का दिन आपके लिए मध्यम फलदायी रहेगा। परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा और कार्य व्यवसाय को लेकर आपका मन थोड़ा खराब हो सकता है। व्यापारी जातक कल के दिन निवेश करने की आप प्लानिंग कर सकते हैं, सोच सकते हैं। जीवन साथी आपके कार्यों में आपका सहयोग भी कल के दिन देंगे। हड्डियों में दर्द के कारण जो मन रहेगा वो थोड़ा परेशान रहेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से कल का दिन अत्यधिक शुभ रहने वाला है। भाई बहनों के साथ लंबी यात्रा का की योजना आप बना सकते हैं और विद्यार्थी वर्गों को विद्या अर्जन में कल के दिन समस्या किसी न किसी तरीके से उत्पन्न हो जाएगी। उनसठ प्रतिशत तक का ही समय कल के लिए अच्छा है। कल का शुभ अंक दो और शुभ रंग ग्रे बन रहा है। उपाय के लिए चींटियों को आटा अगर आप देते हैं खाने के लिए तो दिन अच्छा बीतेगा। धनु लग्न की बात करते हैं।
देखिए, कल का दिन आपको सकारात्मक परिणाम देने वाला है। नए नए लोगों से आपके जो संपर्क रहेंगे वो बनने लगेंगे और व्यापार में अच्छा लाभ भी आप प्राप्त कर पाइएगा। पारिवारिक जीवन पहले के रिस्पेक्ट में ज़्यादा खुशहाल रहेगा। जीवन साथी से कोई नई खुशखबरी भी कल के दिन मिल सकती है। प्रेम जीवन में रिश्ते जो रहेंगे वो मधुर रहेंगे। भूमि, वाहन, मकान में निवेश करने से आपको बचना चाहिए। उच्च शिक्षा अगर प्राप्त कर रहे हैं ऐसे जातकों को अच्छे परिणाम कल के दिन मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। बहत्तर प्रतिशत तक का दिन आपके लिए अच्छा है। शुभ अंक सात और शुभ रंग मैरून बन रहा है। उपाय के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नामक द्वादश अक्षर मंत्र का आपको जाप करना चाहिए। मकर लगन की बात करते हैं। देखिए, कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए विदेश जाने के योग बन सकते हैं। आय के नए स्रोत प्राप्त होंगे। परिवार के सदस्य आपके लिए महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। पिता की सलाह से किए गए कार्य जो होंगे वो सफल होंगे और जीवन साथी के साथ जो आपका तालमेल रहेगा वो अच्छा रहने वाला है। लव रोमांस में मजबूती आएगी और शिक्षा की प्राप्ति के लिए अत्यधिक परिश्रम करना पड़ सकता है। कुल मिलाकर कहा जाए कल का दिन बहत्तर प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक छह और शुभ रंग आसमानी बन रहा है। उपाय के लिए भगवान विष्णु जी की अगर आप कल के दिन पूजन करते हैं दिन अच्छा बीतेगा। कुंभ लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन आपके लिए अति उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर किसी समस्या को नजरअंदाज बिल्कुल ना कीजिएगा। माता पिता के सहयोग से नया कार्य व्यवसाय आप शुरू कर सकते हैं और लव रोमांस के रिश्तों में ज़्यादा मजबूती आएगी, प्रगाढ़ता बढ़ेगी। भाई बहनों के साथ धार्मिक स्थल पर जाने का प्लान बना सकते हैं, लेकिन खर्च की अधिकता के कारण मन थोड़ा परेशान भी रह सकता है। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में नए अवसर प्राप्त होंगे। विद्यार्थी जातकों को मित्रों का सहयोग मिलेगा और कुल मिलाकर कल का दिन सतहत्तर प्रतिशत तक आपके फेवर में रहेगा। शुभ अंक नौ और शुभ रंग नारंगी बन रहा है। उपाय के लिए शनि के बीज मंत्र का जाप कीजिए, दिन अच्छा बीतेगा। अंतिम लग्न की बात करते हैं, मीन लग्न।
देखिए, कल के दिन आप थोड़े निराश रह सकते हैं। परिवार के साथ अचानक से यात्रा पर आपको जाना पड़ सकता है। साझेदारी में किए गए व्यापार से लाभ प्राप्त होगा। स्वास्थ्य जो रहेगा पहले की अपेक्षा ठीक रहने वाला है और जो लोग नौकरी कर रहे हैं ऐसे जातकों को मान सम्मान की प्राप्ति भी कल होते हुए दिखाई दे रही है। जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा और उच्च शिक्षा की प्राप्ति के लिए विदेश जाने का अवसर भी प्राप्त होगा। मित्र रिश्तेदारों से मेलजोल आपका बढ़ेगा। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन इकहत्तर प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक एक और शुभ रंग हरा है। उपाय के लिए भगवान विष्णु को पीला पुष्प अर्पित कीजिए, दिन अच्छा रहेगा। तो ये था कल mesh se lekar meen लग्न वाले जातकों के लिए कल का दिन कैसा बीतेगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं astrologer k m sinha. ओम नमः शिवाय।